हाई गारीज वेल्कम बेक टो मैं चैनल मैं हूँ सुकमार मेरी चैनल पर फिर से एक बार आपका स्वागत है तो आज का वीडियो काफी इंट्रेस्टिंग और काफी इंफोमेटिव है इसमें हम मेली बहुत ज़्यादा घर में योगा कर सकते हैं हमारी जो कार्डियो एक्सराइस है वो मोस्ली नहीं हो पा रही है जिन जिन लोगों का मैसेज आ रहा है मेरे पास या मियस आ रहे है कि सुकर में कुछ इसता है कि चीज़े बताएं जो एक जिन के इस लोग्डाउन में हम घर में रहके अपना वेट लॉस कर सके तो आज मैं आपको एक ऐसी चीज़ बताऊंगे कि आपके बोड़ी खुद ये वेट लॉस करने के लिए मजबूर हो जाएगे जी हां आज में बात करने वाली हो जठर अगनी में जो कि आपके बोड़ी में स्वता ही ऐसी प्र कि आपकी बोड़ी कैसे ही अपनी आप रियक्ट करना स्टार्ट करती है यानि कि वेट लॉस करना स्टार्ट करती है तो सबसे बहले मैं इसका बहुत ही सॉट्स आपको मैसस देना चाहती हूं कि जब हम कुछ खाते हैं आपने खाना खाया ब्रेक्पास किया कुछ भी किया तो हमारी बॉड़ी में एक तरह की अगनी प्रजलित होती है जिसे आयरवेदा में जठर अगनी बोलते हैं और यह आपके खाने को पूरी तरह से जला देती है अच्छे चीज़ आपकी बॉड़ी को दे देती है लेकिन जब आप खाने के तुरन बाद पानी पी लेते हैं तो यह आपके अगनी को जलने जादा देर तक नहीं देती है या तुरन बुझा देती है जिसकी वज़े से खाना मैं नहीं होगाता है तो एक स्टॉण डैस्टिप के लिए आपकी यह जठर अगनी को ज़दा देर कैसे जले, ज़दा फायर में कैसे झले तो यह सारी चीज़े आज में लेके आई हूं तो इस जठर अगनी के द्वारा आप किस तरह से अपना बेट लॉस करेंगे उस बारे में आज आपको बताऊंगी और सित एक छोड़ा सा फॉर्मोला है और इस इस दिन के लॉग्डाउन में आपको एजी वेव में अपने घर पे अबलेबल मेलेगा कि खुछ आपको कहीं भी कुछ और नहीं करना है तो मैं बताऊंगी कि इस जठर अगनी को दुगनी तेज़ी से प्रवजलिद कैसे करें या निकि कि उसको दुगनी तेजी से हम कैसे काम करें जिससे कि आप जो कुछ भी खाऊं थुन जल जाए और जो भी अच्छी नुट्रेसिन चीजें वो आपकी बोडी में चली जाए और बेकाल की चीजें जल जाएं जितनी भी मैं बोलू कैलोरीज है वो तुरन बर्न आप में देखाऊगा जो लोग पतले लोग होते हैं उज जादा खाते हैं और मोटे लोग कम खाते हैं तो जो आपको चाहिए यहां पर एक पान और पान में आपको डालना है एक कप पानी और इसे ऐसे ही लोग डेपे आपको इसे बॉल होने देना है तन आपको जो नेंस्ट करें है texto आपको डेना है इतना अध्रक का टुकडा और ब्रेटर आप चाहे तो इसे जैसे आप मेह कूप ते हैं कुपनी में र्ञाश्ट अपज सकते हैं लेकिन मुझे घृस्पना में ज्यादा प्रिफर करती हूं और पूरा इतना वड़ा टुकड़ा आपको एक बार में देना है अगर आप स्पून में इसे मिजर करेंगे तो फुल बन टेबल आपको लेना है अपको यह अद्रक इसमें डालके बॉइल कर लेना है अच्छे से बहुत बॉइल करना है आपको इसे तो आप देख रहे हैं यह बहुत अच्छे से बॉयल हो चुका है यानि कि जो अद्र के स्टेक्ट है पानी में आ चुके हैं आपको इसके बाल यहां पर अपने फ्लेम को जो है वो बंद कर देना है और आपको एक इस्ट्रेन के लिए कप में इस्ट्रेन कर लेना है आपको इसे लेना कैसे है देखे सबसे जरूरी मेटाबॉलिक रेट हमारा पढ़ने के लिए एक मॉर्निंग का टाइम एक रात का टाइम जरूरी होता है दिन के शुरात आप इस अद्रक के पानी से करेंगे जिससे कि आपके डेजेस सब बहुत स्ट्रॉंग होगा और यह जो बिमारी फैली हुई है इस समय कोरोना यानि COVID-19 की उससे आपको काफी हल मिलेगी बॉडी में काफी अच्छी आपको हीट मिलती रहेगी और साथी साथ आपको इसे बेड टाइम लेना है यानि रात में खाने के बाद यह दो टाइम आपकी जठर अगनी सबसे ज़्यादा प्रवजलित होनी चाहिए और इस दो टाइम पे आपको सबस्यादा ज़रूरी होता है कि आपका मेटाबॉलिक रेट सबसे पीक पॉइंट पे हो तो इन मात एक छोटे से उपाय से आप अपनी जठर अगने को बहुत ज़्यादा दुनी तेजरी से प्रवजलित कर सकते हैं जिससे कि आपका खाना तुरण जठ डाइजेस्ट होगा और एक स्ट्रॉंग डाइजेस्ट वस्ट्रम आपको मिलेगा वीडियो जला साब एक झाल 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 झाल